प्रधानमंत्री यशस्वी छात्रवृत्ति योजना की तैयारी कर रहे कक्षा नौ के सभी विद्यार्थियों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम देखेंगे आपके सामाजिक विज्ञान का तीसरा Model Paper. इससे पहले दो Model Paper हो चुके हैं और उससे भी पहले हमारे विज्ञान का पूरा सिलेबस चैप्टर बाय चैप्टर हमने कवर कर लिया है। तो अगर किसी विद्यार्थी ने नहीं देखा है तो वो Playlist में जाए, वहाँ पर आपको सभी वीडियोस सीक्वेंस में मिल जाएंगी। आज संडे है दोस्तों, तो संडे को हमारा टेस्ट होता है जो कि हमारे ऐप पर होता है, वो आप कभी भी दे सकते हो जब तक आपका एग्ज़ाम नहीं हो जाता। लेकिन उसमें क्या है ना, संडे को ही टेस्ट देने में मज़ा ये है कि उसमें रैंक आपकी अगले वीडियो में बता दी जाएगी, मतलब जो भी टॉप थ्री स्टूडेंट रहेंगे आ, उनकी रैंक, ठीक है। तो आप टेस्ट वगैरह ज़रूर दें। चलिए आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं। रोज़ हमारा वीडियो आता है शाम के पाँच बजे, तो अगर कोई विद्यार्थी नया है तो उसके लिए ये नई जानकारी होगी कि हमारा वीडियो डेली पाँच बजे आता है और हम चैप्टर बाय चैप्टर और सब्जेक्ट वाइज आपका सिलेबस कवर कर रहे हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन आपके लिए, थोड़ा सा मेंटेन करना, आज छाले हो रहे हैं इसलिए। पहला क्वेश्चन है, उस विद्रोही का नाम बताइए जिसने कई किसान नेताओं के समर्थन से अंग्रेजों के खिलाफ गुरिल्ला युद्ध लड़ा। यानी कि उस विद्रोही का नाम बताना है जो किसानों के साथ में मिला और अंग्रेजों के खिलाफ लड़ा। तो देखो मंगल पांडे जो है ना, तो ये तो एक सैनिक हैं, तो ये तो सैनिकों के साथ लड़े थे। बहादुर शाह जफर एक राजा थे, तो ये भी राजाओं के साथ ही होंगे, और नाना साहब भी एक राजा थे, यानी कि ये तो गए काम से। और यहाँ पर बचे अपने तात्या टोपे, तो जो तात्या टोपे हैं ये अपना राइट आंसर हो जाएगा। और जो ये आंसर है ये भी मैंने इसी के नीचे ऐड कर दिए हैं, जिससे आपको आसानी होगी। अगर जो पीडीएफ है ना, इसको लेने में पीडीएफ आपको मिलेगी हमारे ऐप पर, जिसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। थोड़ी सी तकलीफ हो रही है यार आज। दूसरा क्वेश्चन देखो, लखनऊ की बेगम है हजरत महल, इनके बेटे का नाम बताइए। देखो होता क्या है, जो राजा का बेटा होता है भाई, उसकी तो मतलब बड़ी ही अच्छे से कद्र की जाती है ना, की जाती है ना। लेकिन ये जो इनका बेटा है ना, हजरत महल का बेटा, इनकी क्या है ना, कद्र ही नहीं की जाती। तो कद्र से आप कर लो बिरगिस बिरजिस कद्र, तो इनके बेटे का नाम क्या हो जाएगा, बिरजिस कद्र। अब आपको पूरा नाम रटने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप तो बस कद्र याद रख लो, फिर वहाँ पर आ जाएगा बिरजिस कद्र, तो आसानी से टिक कर दोगे। तो इनके बेटे की क्या नहीं होती, कद्र नहीं होती थी, इसलिए इनका नाम क्या हो गया, बिरजिस कद्र। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वो स्थान जहां बहादुर शाह जफर को अंग्रेजों ने आजीवन कारावास की सजा के लिए भेजा था। ये दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टार ही नहीं बना। हाँ, तो ये जो है ना काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राइट आंसर हो जाएगा रंगून। तो बहादुर शाह जफर को आजीवन कारावास के लिए कौन सी जेल में भेजा गया था, ये पूछा जाता है। तो क्या कहोगे, रंगून की जेल में भेजा गया था। अच्छे से याद कर लेना, ये काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कौन अपने दत्तक पुत्र को अपने झांसी राज्य के उत्तराधिकारी के रूप में मान्यता देना चाहता था? मतलब कौन चाहता था कि भाई झांसी का जो है वो क्या होना चाहिए, मतलब राजा होना चाहिए। तो कौन? तो रानी लक्ष्मीबाई। आपको पता है झांसी की रानी का नाम क्या था? लक्ष्मीबाई था ना। तो यही तो चाहेगी भाई मेरा बेटा जो है, मतलब इन्होंने जो गोद लिया था वो बेटा क्या बन जाए, झांसी का राजा बन जाए। तो ये इस तरीके से पूछ रहा है, ठीक है। अगला प्रश्न है, मुगल साम्राज्य की ओर से अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का जो नेतृत्व था वो किसने आ, किया था? मतलब अठारह सौ सत्तावन का जो आ, हुआ ना विद्रोह, लड़ाई हुई अंग्रेजों के खिलाफ, तो उसमें आ, क्या बोलते हैं मुगल साम्राज्य की ओर से जो नेता था वो कौन था? तो राइट आंसर हो जाएगा बहादुर शाह जफर। और ये भी काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है कि बताओ जो भारत था उसका नेतृत्व किसने किया था, तो बहादुर शाह जफर ने, और उधर अंग्रेज अलग थे, ठीक है। अगला प्रश्न है आपके लिए, नाना साहब कौन थे? तो नाना साहब आपसे पूछ रहे हैं, देखो नाना को ऐसे याद कर लेना, नहीं ये तो आराम से बता दोगे खैर आप। नाना साहब कौन थे इनमें से? पेशवा बाजीराव द्वितीय के बेटे थे। किसके बेटे थे? पेशवा बाजीराव द्वितीय के बेटे थे। कौन? नाना साहब, ठीक है। अगला प्रश्न, अगर आप इनका एक्सप्लेनेशन अच्छे से पढ़ना चाहो डिटेल से तो भी आप खुद भी पढ़ सकते हो, लेकिन हम अगर ऐसे पढ़ेंगे तो भाई साहब फिर तो वीडियो दो तीन घंटे का हो जाएगा, लेकिन अपना तो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को ही पढ़ लेते हैं। अगर आप पढ़ना चाहो तो ऐप से इस वीडियो को प्राप्त कर लेना। सिपाही से आप क्या समझते हैं? मतलब देखो एक दूसरी क्लास के बच्चे से जो प्रश्न पूछना चाहिए वो क्वेश्चन भी आपके लिए है कि सिपाही से आप क्या समझते हैं, तो सैनिक ही क्या होते हैं? सिपाही होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस विद्रोह का नेतृत्व पेशवा बाजीराव द्वितीय के दत्तक पुत्र नाना साहब कर रहे थे? यानी कि जो नाना साहब थे ये कौन से विद्रोह का नेतृत्व कर रहे थे? यानी कि ये पूछ रहा है कि अठारह सौ सत्तावन में क्रांति हुई थी ना, तो उसमें अलग अलग जो स्थान थे, जैसे झांसी से रानी लक्ष्मीबाई नेतृत्व कर रही थी, तो अलग अलग जो राज्य थे, अलग अलग जो जगह थी, वहाँ पर अलग अलग लीडर थे। तो वैसे ही जो नाना साहब थे ना, ये कहाँ के लीडर थे ऐसा पूछा जाता है, और इनमें एक क्वेश्चन जरूर आपसे पूछा जाएगा। तो देखो इसकी ट्रिक भी मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। आपका जो नाना जी है वो नाना और काना, ऐसे याद कर लेना। क्या करोगे? नाना और काना, तो काना से हो जाएगा कानपुर, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा याद? हो जाएगा आराम से। तो नाना साहब कहाँ का नेतृत्व कर रहे थे? कानपुर का नेतृत्व कर रहे थे। नाना और काना, नाना काना हो गया आराम से याद। भारतीय सैनिकों को दी जाने वाली चर्बी वाले कारतूस किससे बने होते थे? ये तो आपने पढ़ा भी होगा, बताओ किसके बने होते थे? गाय और सुअर के। तो ये तो कोई रटने की जरूरत ही नहीं है, ये तो आपको पहले से ही पता है। लॉर्ड डलहौजी के द्वारा शुरू की गई हड़प नीति के तहत भारतीय शासक कौन थे? इसका मतलब ये कह रहा है, पहली बात तो यहाँ से दो क्वेश्चन बनेंगे। पहला क्वेश्चन कि बताओ हड़प नीति जो है ये किसके द्वारा लागू की गई थी, मतलब जो हमारे राज्य थे ना उनको हड़पने की जो नीति थी ना वो किसने लाया था, कौन सा अधिकारी था? तो राइट आंसर हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी। कौन था? लॉर्ड डलहौजी। तो एक तो ये क्वेश्चन याद करना है, और दूसरा इसमें ये करना है कि भाई इसका मतलब क्या था, इस ये जो नीति लाया था ना इसका मतलब क्या था। इसका मतलब था दोस्तों कि भाई जो अगर मान लो किसी राजा के बेटा नहीं हुआ तो फिर वो किसी दूसरे बेटे को गोद लेकर उसको राजा नहीं बना सकता, ये इसका मतलब है। तो ये ज़रूर याद रखें आप।
अगला प्रश्न है, गंगाधर राव की मृत्यु कब हुई थी? तो देखो गंगाधर राव की मृत्यु कब हुई थी, पहले मैं आपको इसको ट्रिक के माध्यम से याद करवाऊंगा। तो आप एक, एक बात बताओ, गंगाधर राव कौन था? देखो अगर आपने झांसी की रानी का एपिसोड देखा है तो आप गंगाधर राव के बारे में सिर्फ एक ही बात जानते होंगे, और वैसे भी एक ही बात जानते हो अगर थोड़ा बहुत इसके बारे में जानते हो तो। क्या है वो कि गंगाधर राव जो है ना वो पति थे। किसके पति थे? जो झांसी की रानी थी लक्ष्मीबाई, उनके क्या थे ये पति थे। अब पति अब क्या थे ये पति, तो आपको एक माइंड में दिमाग लानी है, ये गंगाधर राव का नाम आते ही कि ये झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के पति थे। अब जब पति याद कर लिया आपने तो ये देखो यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, पाँच और तीन लिखा हुआ है ना, तो पाँच तीन मतलब ये थोड़ा सा पति से मिलता जुलता है कि नहीं है, पाँच है ना, पाँती पाँती पति हो गया बस। तो गंगाधर राव जो है उसकी मृत्यु कब हुई थी? अठारह सौ तिरपन में। पाँच तीन का मतलब क्या है, तिरपन, तो अठारह सौ तिरपन में इनकी मृत्यु हुई थी। किसकी? पति की। कि, किसके पति की? रानी लक्ष्मीबाई के पति की। तो ऐसे भी याद कर सकते हो। बाकी अगर आपको ऐसे याद हो जाता है तब तो कोई दिक्कत है ही नहीं। मेरठ का विद्रोह कब हुआ था? मेरठ का, दिल्ली का, सभी का जो विद्रोह हुआ था ना अठारह सौ सत्तावन में, ये अठारह सौ सत्तावन में हुआ था। तो ये तो सिंपल है, कोई भी आ जाए आप तो अठारह सौ सत्तावन करके आ जाना। अवध के विद्रोह में नेतृत्व किसने किया था? अभी हमने जाना कि जो नाना थे उन्होंने काना का नेतृत्व किया था, मतलब कानपुर का, ठीक है। तो जो अवध था इसका नेतृत्व किसने किया था फिर? अब देखो हमें यह भी याद है रानी लक्ष्मीबाई ने तो कहाँ का नेतृत्व किया था? झांसी का। इनको हम किस नाम से जानते हैं? झांसी की रानी। तो इन्होंने तो नेतृत्व किया था झांसी का। ये जीनत महल आप अपने दिमाग से निकाल दो, है ना, मतलब इसका क्वेश्चन कभी पूछा ही नहीं जाता है, ठीक है। तो इनको कहीं से भी रिलेट मत करना, आप इनको छोड़ दो। बाकी बचे कौन? हजरत महल। तो जो अवध का नेतृत्व है वो हजरत महल बेगम ने किया था। और इनका बेटा क्या था? इनके बेटे की कद्र ही नहीं की जाती थी, तो कद्र से आप याद रख लेना, ब्रिजेश कद्र। वैसे कद्र भी रख लो, कोई दिक्कत नहीं है, वहाँ पर आराम से आप टिक करके आ जाओगे। अब देखो आगे का क्वेश्चन, ग्वालियर पर अंग्रेजों का पुनः कब्जा कब हो गया? तो इसमें भी याद रखना, कभी भी आ, किसी भी मतलब देखो हुआ क्या अठारह सौ सत्तावन में क्या हुआ, आ, अंग्रेजों और अपने जो भारत के लोग थे इनके बीच में लड़ाई हुई, जिसको हम बोलते हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति। तो कई जगहों पर जो मैंने भारत के लोग थे ना, उन्होंने कब्जा कर लिया था, मतलब वहाँ से अंग्रेज़ों को भगा दिया था। लेकिन अंग्रेज़ों ने वापस जो है अपने भारत के लोगों को भगा दिया। तो सत्तावन में तो भाई युद्ध ही हुआ था, तो अगले साल ही फिर उन्होंने वापस कब्जा कर लिया था। तो अट्ठावन याद रखना भाई, अगले साल ही उन्होंने कर लिया था, ऐसे कर लेना। अब देखो यहाँ पर आप ध्यान दो भाई, बयालीस में तो होगा ही नहीं, पच्चीस में तो युद्ध ही, ये बयालीस और पच्चीस तो सत्तावन से पहले के हैं, तो सत्तावन से पहले तो हमने कब्जा ही नहीं किया था, तो ये तो वैसे ही गायब हो गए। और तिरसठ को तो बहुत पीछे चला गया, इतने साल तो अंग्रेज बैठे थोड़ी ना रहे थे, उन्होंने तो वापस मतलब तुरंत ही कब्जा कर लिया।
ठीक है, तो ऐसे याद हो जाएगा। गंगाधर राव कौन थे? अभी हमने भाई जो झांसी की रानी थी वो तो वहाँ के ये राजा थे, मतलब झांसी की रानी तो मतलब बाद में झांसी की रानी थी, उसके पति थे, उसके पति का मतलब क्या है, झांसी के राजा, तो ये भी सिंपल हो जाएगा। गंगाधर राव से बस आपको एक बात याद रखनी है, वो कौन थे, झांसी की रानी के पति, मतलब राजा थे ना, तो पति याद रख लेना, जिससे क्या होगा आपको एक और क्वेश्चन उसी के साथ में याद हो जाएगा कि पति मतलब पाँच तीन पाँच तीन का मतलब तिरपन में इनकी मृत्यु हुई थी। सिपाही से सूबेदार तक का प्रकाशन किसने कर लिया? मतलब ये एक किताब है, क्या नाम है जिसका, सिपाही से सूबेदार तक, सिपाही से सूबेदार तक एक किताब है। अब आपको ये बताना है कि ये किसने छापी थी, वो बताना है। तो राइट आंसर हो जाएगा सीताराम पांडे। देखो आपको एक नाम याद होगा एक सिपाही का, सिपाही का नाम याद होगा मंगल पांडे, याद है ना। तो जैसे ही सिपाही आए तो याद कर लेना कि यार सिपाही कौन था, मंगल पांडे। तो पांडे से आप याद कर लेना सीताराम पांडे। तो भाई वो जैसे मान लो वो जो है उसके उसको फांसी दी गई ना, तो ऐसे समझ लेना भाई उसी की याद में किसी उनके जाति का कोई लोग था, आदमी था, मतलब सीताराम पांडे, उसने किताब लिख दी। हालाँकि उनका कोई ये नहीं था, लेकिन आप याद कर लेना ऐसे, ठीक है। और अभी अगर आप वीडियो को ध्यान से सुनोगे ना तो ये जो मैं बोल रहा हूँ ये आपके दिमाग में फिट हो जाएगी और एग्जाम में तो आराम से इनको कर लोगे आप। तात्या टोपे कौन थे? तो तात्या टोपे अभी हम जान रहे हैं भाई ये स्वतंत्रता सेनानी थे, मतलब स्वतंत्रता के लिए लड़ रहे थे अंग्रेजों से। अगला प्रश्न है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का भारत पर क्या प्रभाव पड़ा? तो भारत पर मुगल साम्राज्य समाप्त हो गया भाई साहब, है ना। मुगल साम्राज्य में वैसे भी तो मतलब समाप्त होने के कगार पर था, लेकिन अंग्रेजों ने फिर उसको डायरेक्ट ही जो है समाप्ति कर दिया जड़ से ही। विद्रोह में सक्रिय रूप से भाग लेने वाले नेता कौन थे जिन्होंने सक्रिय रूप से भाग लिया? भाई साहब सभी थे। नाना साहब, नाना कहाँ के थे? नाना काना, तो यानी कि कानपुर का नेतृत्व, रानी लक्ष्मीबाई झांसी का नेतृत्व, और तात्या टोपे बेचारे इधर उधर ही ये बीच में अटक रहे थे, कभी यहाँ जाते थे कभी वहाँ जाते थे, इस तरीके से। तो ये तीनों ही राइट आंसर हो जाएगा। मंगल पांडे कौन थे? अभी हमने जाना था मंगल पांडे कौन थे, एक सैनिक थे, ठीक है। अगला आंसर आपके क्वेश्चन है, किस काल को दिल्ली का पुनर्जागरण का काल कहते हैं? यानी कि दिल्ली पुनर्जागरण का काल इनमें से किसको कहते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा अठारह सौ तीस, सॉरी अठारह सौ तीस से अठारह सौ सत्तावन, क्योंकि भाई सत्तावन तक तो हम अंग्रेजों से लड़ते रहे ना, लेकिन फिर सत्तावन पर आकर हम रुक गए भाई, उन्होंने वापस फिर कब्जा कर लिया था। तो 1830 से और सत्तावन तक का जो काल है वही क्या है, दिल्ली पुनर्जागरण काल है। यानी कि दिल्ली पहले क्या थी, मुगलों के इनमें अंडर में आ गई थी, फिर मतलब अंडर में रहती गई वो अंग्रेजों के इनमें, है ना। लेकिन क्या हुआ, फिर हम वापस जगह लड़े, लेकिन वापस फिर सो गए, है ना। तो ये पुनर्जागरण काल था, आप तो इसका सन याद रखो 1830 से अठारह सौ सत्तावन। अगला क्वेश्चन आपके लिए, अठारह सौ अट्ठासी में लाहौरी गेट सुधार योजना की योजना क्यों बनाई गई? मतलब एक योजना चलाई गई जिसका नाम था लाहौरी गेट सुधार योजना। तो ये पूछना है कि भाई ऐसा क्या कारण था कि ये योजना चलानी पड़ी? तो राइट आंसर हो जाएगा निवासियों को पुराने शहर से दूर एक नए प्रकार के बाजार चौराहे पर ले जाने के लिए ये योजना चलाई गई थी, भाई आप वहाँ पर चलो। वैसे ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। जीनत अल मस्जिद को किस इमारत में परिवर्तित किया गया? एक मस्जिद थी जिसका नाम क्या है? जीनत अल मस्जिद। तो इसको आ, इसको बदलकर कौन सी इमारत बनाई गई? तो राइट आंसर हो जाएगा बेकरी। क्या बनाई गई? बेकरी बनाई गई। अगला प्रश्न है, दिल्ली की सबसे बड़ी और भव्य मस्जिद कौन सी है? ये तो आप जानते भी होंगे और आपने नाम भी सुना होगा। तो राइट, और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? दिल्ली की सबसे बड़ी और भव्य मस्जिद का नाम क्या है? जामा मस्जिद। तो ज़रूर याद रखें आप इसके बारे में, आप यहाँ से पढ़ सकते हो कि शाहजहाँ के समय दिल्ली सूफी संस्कृति का भी एक महत्व, ये आप डिटेल में देख सकते हो यहाँ पर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रपति पद नहीं है? राष्ट्रपति पद का मतलब है, यार ये, ये थोड़ा सा ज़्यादा ही ये हो गया। यहाँ पर देखो इसमें प्रेसिडेंसी, देखो उस समय जब अंग्रेजों का शासन था तो उस समय तीन प्रमुख हमारे यहाँ पर क्या थी, प्रेसिडेंसियाँ थी। एक तरीके से तीन प्रमुख राज्य थे, प्रेसिडेंसियाँ जिनको बोलते हैं। तो वो तीन प्रेसिडेंसियाँ कौन सी थी? बॉम्बे था, मद्रास था और दिल्ली। इनमें से कौन सा नहीं है? दिल्ली नहीं था उसमें। तो बॉम्बे, मद्रास और बंगाल था। क्या क्या था? बॉम्बे, मद्रास और बंगाल। ये दिल्ली उस समय अंग्रेजों के अंडर में नहीं थी, ये वो किन के अंडर में थी? वो जो अपना था मुगल बादशाह वगैरह उनके। भारत में अंग्रेजों के अधीन प्रेसिडेंसी शहर कौन से थे? तो जैसा कि अभी हमने जाना, तो इनके अंडर में बॉम्बे, मद्रास, कलकत्ता, कलकत्ता ही बंगाल हो गया मतलब। तो ये तीनों जो हैं क्या थे उस समय अंग्रेजों के अंडर में थे, ठीक है। और उन्होंने आपको पता है कब्जा करना, उन्होंने कलकत्ता, फिर धीरे धीरे अवध, फिर बिहार, उधर से मतलब वो दिल्ली की तरफ वो बाद में आए थे फिर अठारह सौ सत्तावन के बाद में। अगला प्रश्न है, पश्चिमी विश्व में आधुनिक शहरों के उदय का तात्कालिक कारण क्या था? जो पश्चिमी विश्व है ना, मतलब ये यूरोप वगैरह, इनके जो शहर थे वो मतलब एक तरीके से ज़्यादा विकसित होना शुरू कर दिया उन्होंने। तो ये कह रहा है इस उन्होंने विकसित होना क्यों शुरू कर दिया? तो राइट आंसर हो जाएगा औद्योगिकरण, मतलब वहाँ पर उद्योगों को ज़्यादा ही बढ़ावा दिया जाने लगा, व्यापार कुछ ज़्यादा ही होने लगा इसलिए। दक्षिण भारत के एक मंदिर का नाम बताइए। तो मंदिर मतलब सभी ये मंदिर ही हैं, सोन मंदिर, मदुरै मंदिर, बालाजी मंदिर, ये सभी अपना जो दक्षिण भारत है, अपना जो साउथ इंडिया है उसी के मंदिर हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है आपके लिए कि सत्रहवीं शताब्दी के दौरान विकसित तीन दरबारी कस्बों के नाम आपको बताने हैं। तो सत्रहवीं शताब्दी के दौरान जो विकसित हुए थे, तो राइट आंसर हो जाएगा दिल्ली, आगरा और लाहौर। ये क्या थे उस समय के प्रमुख प्रमुख शहर थे। शहरीकरण का क्या मतलब है? शहरीकरण का मतलब क्या है? लोग शहरों में रहने लगते हैं। तो सिंपल से वैसे, वैसे सिंपल ही है वैसे बात। लाल किला किसने बनाया था? तो ये जरूर याद रख लो आप, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किसने बनाया था लाल किला? शाहजहां ने। किसने बनाया था? शाहजहां ने। वैसे तो ये आपको याद होगा, लेकिन नहीं भी याद तो इसको तो कम से कम याद कर ही लेना कि लाल किला किसने बनाया था, तो शाहजहां ने बनाया था। आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में थोड़ा सा ये भी दे रखा है कि इसके जो ये इसके बारे में डिटेल है। लाल किला या लाल बलुआ पत्थर से बना है, महल परिसर, ठीक है। दरगाह क्या है? दरगाह क्या है तो सभी जानते हैं, इसे भी पूछ सकते हैं, ये एक मकबरा है, ठीक है। क्या है ये? मकबरा। अगला प्रश्न है आपके लिए, यमुना नदी के बाएं तट पर लगभग 60 वर्ग मील के छोटे से क्षेत्र में कितनी राजधानियां स्थापित की गई थी उस समय की बात कर रहे हैं, तो 14 राजधानियां। अगला प्रश्न है, दिल्ली को ब्रिटिश भारत की राजधानी के रूप में कब पुनर्निर्मित किया गया? हुआ क्या था, पहले जो था मतलब दिल्ली राजधानी थी, लेकिन फिर दिल्ली से हटा ली गई। फिर वापस उन्होंने, जो अंग्रेज़ थे ना, उन्होंने दिल्ली को भारत की राजधानी कब बनाया था? तो 1912 में। और ये क्वेश्चन छपेगा ही छप, जिनको मैं स्टार लगा रहा हूँ ना, वो क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो 1912 में बनाया था। अगला प्रश्न है आपके लिए, उससे पहले तो आगे बढ़ें, उससे पहले थोड़ा सा ये आपके लिए जान लेते हैं कि अपना चैनल आपके लिए क्या-क्या कर रहा है। तो देखो, डेली अपना चैनल शाम को 5 बजे आपके लिए एक वीडियो लेकर आता है, जिसमें हम chapter wise topic wise syllabus को कवर कर रहे हैं। दूसरा आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की पीडीएफ, जैसे जो पीडीएफ है ना, ये आपको हमारे ऐप पर अवेलेबल करवा रहे हैं। तीसरा हम काम कर रहे हैं वीकली टेस्ट का, जैसे आज संडे है तो आज भी हमने टेस्ट लिया है, कई सारे बच्चे टेस्ट दे रहे हैं वहाँ पर। तो अगर आप भी अच्छे से तैयारी करना चाहते हो तो टेस्ट वगैरह को ज़रूर दें। उसी के साथ ही जब हमारा पूरा सिलेबस 10 या 12 सितंबर को कवर हो जाएगा, उसके बाद 10-12 दिन हमारे पास बचेंगे, तो उसमें हम डेली टेस्ट लेंगे। 24 घंटे आपको सपोर्ट मिलता ही है। और ये सभी जो है ना आपको मिलेंगे ओनली 49 रुपीज़ में, ये ज़्यादा नहीं है, मतलब एक दिन का आपको 1 रुपीज़ लग रहा है, जो कि ज़्यादा नहीं है। ये इसके लिए आपको क्या करना है, R B S C by Sunil KPatan app को जाकर इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो क्योंकि ऐसी तैयारी शायद ही आप कहीं पर कर रहे होंगे, जो आपको टेस्ट भी ले रहा हो, जो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की पीडीएफ भी अवेलेबल करवा रहा हो, और जो डेली फिक्स टाइम पर वीडियो अपलोड कर रहे हो, और वो भी चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज आपकी वीडियो आ रही है, ठीक है। तो चलिए आगे का पार्ट है वो देख लेते हैं। तो देखो, भटकना नहीं है आपको, अच्छे से जुड़ के हमारे साथ तैयारी करनी है। छाले हो रहे हैं देखो मेरे, फिर भी आपके लिए मैंने कहा अभी एक भी दिन स्किप नहीं करना है, चाहे कोई बात नहीं थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाएगी, थोड़ी सी वीडियो बिगड़ जाएगी, लेकिन डेली वीडियो लाना है, आप समझ लोगे। मेहनत करने वाले इसे घबराते नहीं है। पहला क्वेश्चन आपके लिए है, ओ भाई साहब, पहला क्वेश्चन है आपके लिए कि यूरोपीय लोगों को भारत से अरब व्यापारियों के द्वारा लाया गया बढ़िया कपड़ा मिला और उन्होंने उस कपड़े का क्या नाम रखा। मतलब अरब के जो लोग कपड़े लाए थे वहाँ से, उनका हमारे भारत के लोगों ने क्या नाम रखा था। तो राइट क्या हो जाएगा यहाँ पर, राइट आंसर हो जाएगा मसलिन, सॉरी मसलिन नहीं, मतलब मलमल का कपड़ा रखा। क्या रखा? मलमल कपड़ा रखा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा सूरत, अहमदाबाद, पाटन में बुना जाता था और इंडोनेशिया में मूल्यवान था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पटोला।
क्या कह रहा है ये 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 कह रहा है कि भाई ये जो पटोला था ना, ये सूरत, अहमदाबाद, पाटन, ये सभी गुजरात में है। यहाँ पर ये जो एक कपड़ा है एक तरीके से, ये बनाया जाता था और फिर इसको हम इंडोनेशिया में बेचते थे, जहाँ पर इसकी काफ़ी ज़्यादा मांग थी। तो क्या बेचते थे हम? पटोला। आपने गाना सुना होगा ना इसका। अगला क्वेश्चन है कि सत्रह में उस व्यक्ति का नाम बताइए जिसने स्पिनिंग जेनी का आविष्कार किया। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? जॉन के, यानी कि ये स्पिनिंग जो जेनी है इसका आविष्कार हुआ था सत्रह में। ये थोड़ा सा यहाँ पर इसको हम आगे नीचे देखेंगे, ठीक है। आप अभी के लिए ये याद कर लो सिर्फ, इसका नाम को हम नीचे देखेंगे। तो इसका नाम अपना क्या हो जाता है? जेम्स मिल हो जाता है। क्या हो जाता है? जेम्स मिल ने, आ, इसको और भी कंफर्म कर लेंगे नीचे, ये एक और क्वेश्चन है इसके रिगार्डिंग। अभी तो ये याद कर लो कि स्पिनिंग जेनी का आविष्कार किसने किया था, तो मतलब कब किया था, तो सत्रह सौ चौंसठ में। सत्रह सौ चौंसठ जरूर याद रखें, स्पिनिंग जेनी का आविष्कार सत्रह सौ चौंसठ में किया गया था, चौंसठ में किया गया था स्पिनिंग जेनी का आविष्कार। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक घरेलू कताई का उपकरण है? तो राइट आंसर हो जाएगा टाकली, तकली, सॉरी टाकली नहीं, टाकली क्या होता है, तकली जो है ये क्या है, एक घरेलू कताई का उपकरण है। 1850 के दशक से किस देश को विश्व की कार्यशाला कहा जाने लगा था? तो राइट आंसर हो जाएगा इंग्लैंड को। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विश्व की कार्यशाला कौन से देश को कहते थे? तो इंग्लैंड को कहते थे 1850 के दशक से, क्योंकि देखो इसका सभी लगभग सभी देशों में अधिकार हो गया था। अधिकार होने के बाद में भाई वहाँ पर अधिकार इनका चलता था, तो ये पूरा काम जो है ना इंग्लैंड में बैठ कर ये करते थे, इसीलिए सभी देशों की कार्यशाला कौन हो गई, ये हो गई, क्योंकि सभी काम यहाँ से ही निपट रहे थे, इसलिए। ठीक है, भारत में जामदानी बुनाई के महत्वपूर्ण केंद्र कौन से हैं? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? राइट आंसर हो जाएगा ढाका और मुर्शिदाबाद। मतलब पहले की ये बात कर रहा है कौन से थे, ढाका अभी उधर चला गया है तो बांग्लादेश में, मुर्शिदाबाद, ये दोनों क्या थे उस समय भारत में जामदानी बुनाई के प्रमुख केंद्र थे। अगला प्रश्न है, अगर या किस क्षेत्र में विशेषता रखते थे? तो राइट आंसर हो जाएगा लोहा गलाने में। देखो इसको ट्रिक के माध्यम से याद कर लेना, कैसे याद करोगे भाई? देखो जो लोहा है वो किस में गलाया जाता था, तो अंगारों में। अंगारे से क्या हो जाएगा अपना अगरिया, तो अंगारा, अंगारा भाई सही तो बात है, लोहे को हम अंगारों में तो गलाएंगे, मतलब आग में तो गलाएंगे उसको, भट्टी में, तो भट्टी में क्या होता है अंगारे होते हैं, तो अंगारा से हो जाएगा अगरिया। तो अगरिया क्या करते हैं, लोहे को मतलब गलाना, मतलब अगरिया करते हैं। अगरिया मध्य भारत में रहने वाले एक समुदाय हैं जो लोहा गलाने में माहिर था, था की बात कर रहे हैं, ठीक है, समझ गए। छिपी गार्ड्स कौन थे? तो छिपी गार्ड्स ब्लॉक प्रिंटर थे, ये भी इंसान थे, एक समुदाय था ये भी ब्लॉक प्रिंटर, ठीक है।
इसको देखो यहाँ पर कि कपड़े के लिए बुनकरों को विशेषज्ञ ब्लॉक प्रिंटरों की मदद की आवश्यकता होती थी, जिन्हें चिपीगर्स कहते थे। तो ब्लॉक प्रिंटर्स को क्या कहते थे? चिपीगर्स कहते थे। और उसके बाद कई सारे कपड़ा हैं, जैसे चिंट्स हो गया, कोसा, खस्सा, लन, बंदना, ये किस प्रकार का कपड़ा माना जाता था? तो ये मुद्रित सूती कपड़ा माना जाता था। पटोला किस राज्य में नहीं बुना जाता था? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा साबरमती। सूरत, अहमदाबाद और पटना, अभी हमने देखा भी था, यहाँ पर पटोला जो कपड़ा था वो बुना जाता था। ब्रिटेन अपने कपास उद्योग के लिए कच्चा माल कहाँ से आयात करता था? जो ब्रिटेन था वो अपना कपड़े बनाता था वो, तो कपड़े बनाने के लिए उसको जो ये कपास वगैरह चाहिए होती थी ना, तो ये कहाँ से ले जाता था? अपने भारत से ही ले जाता था। अगरिया कौन थे? अभी हमने जाना था ना, अगरिया यानी अंगारे, अंगारे क्या करते हैं? लोहे को गलाते हैं। तो बस अगरिया कौन था? ये लोह अयस्क ले जाने नहीं, लकड़ी से, हाँ, हाँ ये, ये लोह अयस्क ले जाने वाला व्यक्ति या लोहा जो होता था ना उसको गलाने वाला व्यक्ति, ये हो जाएगा अगरिया। जामदानी क्या है? ये महीन मलमल है। क्या है ये? महीन मलमल हो जाएगा, बढ़िया मलमल है, मतलब महीन मलमल होता है। ब्रिटेन को विश्व की कार्यशाला क्यों कहा जाता था? क्यों कहा जाता था पूछेगा तो ये लोहे का व्यापार, ये गलत है एक तरीके से। अगला प्रश्न है आपके लिए, उन उद्योगों का उल्लेख करें जो इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति के लिए महत्वपूर्ण थे। तो राइट आंसर हो जाएगा कपड़ा और स्टील। मतलब कपड़ा और स्टील ने जो उद्योग था ना वो इंग्लैंड में बहुत ही ज़्यादा होता था। इनका एक तरीके से सबसे बड़ा जो बाजार, बाजार नहीं मतलब कारखाने थे जो बनाने के, वो सबसे ज़्यादा यहीं पर थे। इसीलिए क्या हुआ, इस यहाँ पर औद्योगिक क्रांति आई, क्योंकि बड़े-बड़े फिर उद्योग यहाँ पर स्थापित हो गए। भारत में लोहा गलाने की कला का पतन कब हुआ? लोहा गलाने की जो परंपरा थी वो हमारे भारत से कब चली गई? तो राइट आंसर हो जाएगा 19वीं सदी में। 19वीं सदी में क्या हुआ? 19वीं सदी में ये लोहे की जो परंपरा थी गलाने की वो हमारे यहाँ से चली गई। टीपू सुल्तान जो थे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपको पता है टीपू सुल्तान को उनकी तलवार के लिए जाना जाता था। तो जो टीपू सुल्तान थे उनकी तलवार किससे बनी होती, किससे बनी हुई थी? तो राइट आंसर हो जाएगा वुड्स से बनी हुई थी। ठीक है, तो ज़रूर याद करें इनको, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। टीपू सुल्तान की तलवार इतनी लोकप्रिय क्यों थी? तो राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, क्योंकि वो उसी से लड़ते हुए मारे गए थे। ठीक है, ये बाकी डिटेल आप यहाँ पर ज़रूर यहाँ पर देख लेना। अगला प्रश्न है, स्पिनिंग जेनी का आविष्कार कब हुआ था? तो ये अभी हमने जाना भी था कि ये जो स्पिनिंग जेनी है इसका आविष्कार 1764 में हुआ था। अब देखो यहाँ पर इसके आविष्कारक आ गए हैं। तो देखो जो स्पिनिंग जेनी है ना उसका आविष्कार 1764 में जेम्स हारग्रीव्स ने किया था। और ये चलो ये तो यहाँ ना, तो तीन चीज़ें आपको याद करनी है, जेम्स हारग्रीव्स और सत्रह सौ चौंसठ और स्पिनिंग जेनी। और आपको याद नहीं हो तो यहाँ पर ट्रिक है, ट्रिक हैं जेनी, जेनी और जेम्स, दोनों मिलते जुलते हैं ना, तो ऐसे याद कर लेना। स्पिनिंग जेनी और जेम्स हारग्रीव्स, मतलब जिससे स्पिनिंग जेनी खत्म हो रहा है उसी से जेम्स हारग्रीव्स शुरू हो रहा है, तो जेनी और जेम्स याद कर लेना, हो जाएगा जेनी जेम्स, जेनी जेम्स कर लेना याद। सत्रह सौ चौंसठ स्पिनिंग जेनी का आविष्कार किसने किया था? वापस हो जाएगा Jenny James, Jenny James, Jenny James, James Hargreaves. बाकी आप टेस्ट दोगे ना तो वहाँ पर आसानी से इसका मतलब आपको और भी ज़्यादा क्लियरिटी हो जाएगी, और भी ज़्यादा ये क्लियर हो जाएगा। दोस्तों भाई साहब मतलब छाले बहुत ही ज़्यादा परेशान कर रहे हैं यार। आपका जो पार्ट था वो यहीं पर समाप्त होता है, चौदह पेज देख लो हो गए हैं। तो कल पढ़े, कल आएंगे, कल मिलेंगे वापस पाँच बजे एक और नए वीडियो के साथ में, आगे के चैप्टर्स को कवर करेंगे। तो तब सभी, तब तक अच्छे से इन क्वेश्चंस को रिवाइज करते रहें, रिवीजन करते रहें। पीडीएफ आपको अपने ऐप पर मिल जाएगी, कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट कर दिया करो, आपके हर कमेंट का जवाब दे दिया जाता है। ठीक है, तो मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बेस्ट ऑफ लक।